हाँ तो बॉस, आज की इस वीडियो में हम mirzapur Season 3 के सारे एपिसोड को एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में। तो आओ बिना बकवास के वीडियो को शुरू करते हैं। सीजन थ्री की शुरुआत होती है पिछले दो सीजन के रिकैप से, जहां गुड्डू बबलू ने कैसे कालीन भैया को ज्वाइन किया था और रतिशंकर शुक्ला को जाके जौनपुर में ठोका था, कैसे मुन्ना ने बबलू और स्वीटी को मार दिया था, जिसका बदला गुड्डू और गोलू ने सीजन टू में लिया था मुन्ना और कालीन भैया को मार के, लेकिन कालीन भैया को शरद बचा के ले जाते हैं। ये सारे कांड हमें याद दिलाए जाते हैं। जिसके बाद सीरीज स्टार्ट होती है मुन्ना भैया की डेड बॉडी से, जहाँ उनका अंतिम संस्कार करने के लिए कोई मर्द नहीं बचाया। कालीन भैया जिंदा है कि मर गए हैं ये किसी को अभी तक पता नहीं है, क्योंकि उनकी डेड बॉडी नहीं मिली है। अब कोई नहीं है तो अंतिम संस्कार खुद मुन्ना भैया की पत्नी माधुरी करती हैं, जो कि अब प्रदेश की सीएम भी है। अंतिम संस्कार के बाद माधुरी मीडिया को गारंटी देती है कि जो मेरे साथ हुआ है वो किसी और बहन और बेटी के साथ नहीं होगा, प्रदेश भयमुक्त होगा, ये मेरा वादा है। जिसके बाद हमें कोर्ट रूम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ गुड्डू के पापा रमाकांत ने खुद के ऊपर ही केस किया है, क्योंकि पिछले सीजन में गुड्डू को एनकाउंटर से बचाने के लिए रमाकांत ने एसएसपी मौर्य को गोली मार दी थी। अब रमाकांत चाहते हैं कि उन्हें इस मर्डर की सजा दी जाए और कोर्ट रूम उन्हें कस्टडी पे जेल भेज देती है। जेल ले जाते समय गुड्डू का काफिला पुलिस की गाड़ी को रोक देता है एक सुनसान रास्ते पे, जहां एंट्री होती है गुड्डू पंडित की, जो कि अपने पापा से मिलने आए हैं। गुड्डू अपने पापा से कहते हैं कि सरेंडर करने की कोई भी जरूरत नहीं थी, हम देख लेते मामले को, आप आइए घर चलिए। लेकिन रमाकांत गुड्डू की बात को नहीं मानते हैं और उसे जाने के लिए कहते हैं। अगले सीन में दिखाया जाता है कि शरद माधुरी से मिलने गया है। शरद माधुरी से कहता है कि जो हुआ अच्छा नहीं हुआ, लेकिन हम आपके साथ हैं, हमारा पूरा सपोर्ट है। लेकिन माधुरी भी साफ कह देती है कि सपोर्ट तो ठीक है, लेकिन इस बात को याद रखना, भयमुक्त प्रदेश के मिशन में आपका भी नाम शामिल है, इसमें सहूलियत की उम्मीद मत रखना मुझसे। इधर गोलू की एंट्री होती है, जो कि कालीन भैया की तलाश में है। वो तो नहीं मिलते, उसे मिल जाता है वहाँ का बाहुबली, जिससे गोलू कहती है कि हम गुड्डू के आदमी हैं, हमारे खिलाफ जाना मतलब गद्दी के खिलाफ जाना होगा। जिसके बाद वो गोलू को समझाता है कि गुड्डू के सिर्फ mirzapur की गद्दी पे बैठने से वो राजा नहीं बन गए हैं, पूर्वांचल के बाहुबली का समर्थन भी चाहिए उन्हें, जो कि गुड्डू के पास नहीं है। तो आप यहाँ से चुपचाप निकल जाइए वरना मारी जाएंगी। जिसके अगले सीन में माधुरी आईजी को कहती है कि गुड्डू को खत्म करना है, लेकिन बिना सरकार की नजर में आए, किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए। जिसपे आईजी कहता है कि कुछ लोग हैं जो ये काम कर सकते हैं, हो जाएगा, आप टेंशन मत लीजिए। जिसके अगले सीन में गोलू बीना को आके बताती है कि अगले हफ्ते पूर्वांचल के मुखिया का चुनाव करने के लिए बैठक है और गुड्डू को गद्दी पाने के लिए कालीन भैया की डेड बॉडी की जरूरत पड़ेगी। जिसके बाद गुड्डू पूर्वांचल के सारे बाहुबली को मैसेज करने के लिए बोलते हैं कि mirzapur आइए और अपनी लॉयल्टी को प्रूफ कीजिए, जो भी नहीं आएगा वो दुश्मन में गिना जाएगा। इधर शरद पूर्वांचल के सारे बाहुबली से मिलकर कालीन भैया को सपोर्ट करने के लिए कहते हैं। जिसके बाद शरद की माँ उन्हें याद दिलाती है कि पीछे से काम करने से कुछ नहीं होगा, अगर तुम्हें बदला लेना है तो खुल के मैदान में आओ। जिसके बाद शरद निकल जाता है पश्चिम के बाहुबली मुनव्वर से मिलने, लेकिन वहाँ उसे कुछ हासिल नहीं होता है। अगले सीन में गोलू गुड्डू को समझाती है कि मामला हमारी तरफ नहीं है, हमें समर्थन चाहिए mirzapur की गद्दी पे बैठने के लिए, और साथ में गुड्डू को बैठक में जाने के लिए भी बोलती है। जिसके बाद शुरू होती है मीटिंग, लेकिन सब आ जाते हैं लेकिन गुड्डू नहीं आते हैं और मीटिंग उनके बिना ही शुरू कर दी जाती है। शरद उस मीटिंग में सबको भड़काते हैं कि जो मीटिंग का सम्मान नहीं कर सकता वो गद्दी के लायक नहीं है, और खुद को योग्य बताते हुए mirzapur की गद्दी पे दावा करते हैं। तभी गुड्डू भी बैठक में पहुंच जाते हैं, दोनों की जम के बहस होती है।
बात हाथापाई तक आ जाती है, लेकिन शरद मीटिंग में ये बात रख देते हैं कि अगर तुमने कालीन भैया को मारा है तो उनकी बॉडी कहाँ है, लेकिन गुड्डू इस बात को टाल देते हैं और मीटिंग में शरद और गुड्डू को एक हफ्ते का समय दिया जाता है अपनी दावेदारी को साबित करने के लिए mirzapur की गद्दी के लिए। लेकिन मीटिंग खत्म होने के बाद गोलू और गुड्डू को समझ में आ जाता है कि शरद इतना उछल सकता है सिर्फ कालीन भैया के दम पे, जिसके अगले सीन में शरद पहुंचता है सिवान में भरत त्यागी से मिलने, जहां पहली बार कालीन भैया दिखते हैं जो कि कोमा में है। शरद डॉक्टर से कहता है कि इन्हें होश में लाना बहुत ही जरूरी है और अगले एपिसोड में मैक्सिको वाले चचा इन तीनों को मार देते हैं और उनका पैसा जब्त कर लेते हैं। ये चचा यूपी एसटीएफ वाले हैं और आईजी के कहने पे mirzapur मिशन पे निकल जाते हैं, जिसके अगले सीन में कालीन भैया को दिखाया जाता है जिनकी देखभाल कर रहे हैं त्यागी फैमिली। जिसके बाद दद्दा त्यागी आते हैं, कालीन भैया का हाल चाल लेते हैं, जहाँ पे शरद भी मौजूद है। तभी दद्दा त्यागी शरद से पूछते हैं कि तुमने अपने दुश्मन को क्यों बचाया, जिसका जवाब देते हुए शरद कहते हैं कि गद्दी और पावर के लिए। तभी त्यागी शरद को कालीन भैया की मदद करने के बदले गोलू को सर लाने की बात को याद दिलाते हैं, जिसपे शरद कहता है कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, मुझे अपना वादा याद है। जिसके अगले सीन में गुड्डू को मारने के लिए बाहर एक बंदा स्नाइपर से शॉट लेता है, लेकिन तभी बीना आके बैठ जाती है गुड्डू के सामने। लेकिन आईजी उन लोगों को गुड्डू पे पूरी नजर रखने के लिए बोलता है, जिसके बाद गुड्डू फैक्ट्री जाता है और कहता है कि काम क्यों नहीं हो रहा आजकल, जिसका जवाब वहाँ के वर्कर के पास नहीं होता है। गुड्डू गन के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए बोलते हैं। उधर गोलू कॉलेज में जाके नया स्टाफ लाती है हथियार का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और हथियार के बनाने का काम काफी तेजी से शुरू किया जाता है। अगले सीन में रमाकांत जेल में लाए जाते हैं, जहां उनकी तलाशी ली जाती है और अंदर जाते वक्त उन्हें दिखता है लाला। इधर गुप्ता जी यानी गोलू के पापा गोलू से मिलने आते हैं, जहां बीना गुड्डू को अफीम के धंधे में वापस उतरने के लिए बोलती हैं। लेकिन गुड्डू कहते हैं कि ये कैसे होगा, क्योंकि अफीम के बिजनेस का सबसे बड़ा नेटवर्क लाला के पास है और लाला जेल में है। जिसके अगले सीन में शरद लाला से मिलने जेल में जाता है और लाला को उसकी बेल करवाने का ऑफर देता है। बदले में उसे चाहिए लाला का पूरा सपोर्ट अफीम के बिजनेस में अपनी तरफ, ना कि गुड्डू के तरफ। उधर यूपी एसटीएफ पूरी नजर बनाए हुए गुड्डू पंडित पे और गुड्डू पंडित को फंसाने के लिए वो लोग एक प्लान बनाते हैं, जो कि है पहलवानी कॉम्पिटिशन, जिसमें गुड्डू को चीफ गेस्ट के तौर पे बुलाने का इनविटेशन दिया जाता है, जिसके लिए गुड्डू तैयार हो जाते हैं। हालांकि गोलू को इसमें डाउट होता है, लेकिन फिर भी वो गुड्डू को बोलती हैं कि ठीक है, लेकिन आप मेरे बिना नहीं जाओगे। ये कहने के बाद गोलू भदोही के लिए निकल जाती हैं जेपी यादव का पता लगाने। इधर गुड्डू गोलू के बिना कॉम्पिटिशन में पहुंच जाते हैं, जहां पुलिस वाले उनके लिए पूरी फील्डिंग लगा के बैठी है और इसकी जानकारी आईजी माधुरी को देते हैं कि गुड्डू निशाने पे है, आप बस ऑर्डर दीजिए, और माधुरी हाँ बोल देती है। जिसके बाद पुलिस गुड्डू पे हमला कर देती है, लेकिन जैसे तैसे गुड्डू सबको मार के निकलने ही वाले होते हैं। तभी उनके सामने खड़े हो जाते हैं मैक्सिको वाले चचा, उनके हाथ में बंदूक है, लेकिन तभी गोलू आके उन्हें गाड़ी से उड़ा देती है। लेकिन बिना मतलब के गुड्डू सुत्तन झा को गोली मार देते हैं और बंदूक मैक्सिको वाले चचा के हाथ में थमा देते हैं, जिसके अगले सीन में गुड्डू पहुंच जाते हैं त्रिपाठी चौक पे और वहां पे जाके तोड़ देते हैं कालीन भैया का शांति स्मारक। इधर mirzapur में हुए हत्याकांड की जानकारी न्यूज में आग की तरफ फैल जाती है और ये भी पता चल जाता है कि इसमें यूपी पुलिस शामिल है, जिसके बाद माधुरी पे सवाल उठने लगते हैं, प्रदेश में ये सब क्या हो रहा है। इधर सिवान में कालीन भैया को होश आ जाता है और तुरंत मुन्ना के बारे में पूछते हैं वो, तो इस पे शरद कहते हैं कि उनके पास दो ही ऑप्शन था, या तो वो गुड्डू को मारते या तो आपको बचाते, क्योंकि मुन्ना तो मारे गए थे। तो कालीन भैया पूछते हैं कि क्यों बचाया तुमने मुझे, जिसका जवाब शरद देते हैं कि वो अपने पापा को तो खो चुके हैं लेकिन वो आपको खोना नहीं चाहते हैं। जिसके बाद शरद की माँ उनसे बोलती है कि सबको ये बात पता चलनी चाहिए कि कालीन भैया अभी जिंदा है और तुम्हारी वजह से जिंदा है। उधर बड़े त्यागी गोलू को कॉल करते हैं और बोलते हैं कि तुम्हारी तो जान जाएगी, जिसका जवाब गोलू देती है कि आ जाओ mirzapur में। जिसके बाद माधुरी mirzapur में मरने वालों को धनराशि देने का ऐलान करती हैं और आईजी और यूपी एसटीएफ पे जांच करने के आदेश देती हैं ताकि माधुरी अपनी इमेज को साफ रख सके। जिसके बाद माधुरी शरद को बुलाती हैं क्योंकि अब वो दोबारा गुड्डू पे हमला करने का रिस्क नहीं ले सकती, लेकिन शरद ये काम कर सकते हैं। लेकिन शरद भी माधुरी को लाला को जेल से निकालने के लिए कहता है ताकि पूर्वांचल में अफीम की डील हो सके और इससे गुड्डू की इमेज बाहुबली के रूप में खराब होगी mirzapur में। उधर कालीन भैया मुन्ना की मौत के गम में पागल हैं और उन्हें दद्दा त्यागी समझाते हैं कि जो होना था वो हो गया, अब आगे बढ़ो। इधर गोलू कालीन भैया की तलाश में लगी हुई है और उसे पता चलता है कि शरद बार बार सिवान में आ जा रहे हैं, जिसकी तह तक पहुंचने में गोलू लग जाती है। इधर न्यूज़ पेपर में अभी भी माधुरी पे सवाल उठ रहे हैं और माधुरी कुछ ऐसा करना चाहती है ताकि न्यूज की हेडलाइन को बदला जा सके। तभी उनका पीए आमबाग प्रोजेक्ट के बारे में बताता है, लेकिन माधुरी उसे पैसे की बर्बादी बताती है। लेकिन उनका पीए उन्हें समझाता है कि इससे उन्हें पॉलिटिकल फायदा होगा, जिसके बाद माधुरी तैयार हो जाती है, लेकिन उनके पास इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए फंड नहीं है। तभी माधुरी शरद से डील करने के बदले पाँच करोड़ रुपए मांगती है। अब लाला की बेल तो नहीं हो पाती है, लेकिन शरद उन्हें एक डील देते हैं ताकि पैसा आ सके उनके पास। अफीम शरद का होगा, नेटवर्क लाला का होगा और प्रॉफिट दोनों आधा आधा शेयर करेंगे। जिसके अगले सीन में परिवार के दबाव में आके रमाशंकर अपना केस खुद लड़ने का फैसला करते हैं ताकि वो कोर्ट में प्रूफ कर सके कि उन्होंने एसएसपी मौर्य को गोली मारी सिर्फ अपने बेटे को बचाने के लिए। कोर्ट उन्हें दो हफ्ते का टाइम देता है अपनी बात को साबित करने के लिए। अगले एपिसोड में भरत त्यागी कोठे पे पहुंच जाता है और दो लड़कियों को अंदर ले जाके एक को बेल्ट ऐसे मारता है। उधर लाला की बेटी शबनम लाला से मिलने जेल जाती है और गुड्डू के साथ अफीम की डील शुरू करने के लिए कहती है। तभी लाला उससे कहता है कि उसने शरद से पहले ही डील कर ली है। इस बात पे शबनम अपने पापा से कहती है कि जो इंसान आपको बेल दिलाने का वादा पूरा नहीं कर सका वो अपनी डील ईमानदारी से करेगा, इसमें क्या गारंटी है। जिसके बाद लाला अपनी बेटी को एक नंबर लिख के देता है कागज पे और लाला गुड्डू को ठंडे दिमाग से डील करने के लिए कहता है। इधर आईजी माधुरी के कहने पे कोर्ट में झूठी गवाही देता है रमाकांत के खिलाफ कि रमाकांत ने एसएसपी मौर्य को ब्लैकमेल किया और अपने बेटे को बचाने के लिए उनकी हत्या कर दी ताकि गुड्डू को कोई और पकड़ ना सके। दूसरी ओर गोलू डिम्पी से मिलने जाती है। तभी डिम्पी गोलू से पूछती है कि गुड्डू भैया को तो गद्दी चाहिए mirzapur की, लेकिन तुम्हें क्या चाहिए? जिसका जवाब गोलू देते हुए कहती है कि गुड्डू अकेले mirzapur की गद्दी को संभाल नहीं पाएंगे, उनको जरूरत है मेरी। तो डिम्पी कहती है कि उन्हें किसी की जरूरत नहीं है, ना तुम्हारी और ना ही हमारी। जिसके अगले सीन में शबनम गुड्डू से मिलने आती है और अफीम की डील करने के लिए कहती हैं और साथ में ये भी बताती हैं डील मैं ही करूंगी जिसमें मुझे तुम्हारा साथ चाहिए। लेकिन गुड्डू शबनम को इन सब मामले में शामिल नहीं करना चाहते हैं। लेकिन गोलू अफीम की डील करने के लिए हाँ कहती हैं और शबनम से कहती हैं कि कब जाना है डील करने। तो गुड्डू कहते हैं कि इस डील में रिस्क है इसलिए मैं जाऊंगा। अब गुड्डू और शबनम अफीम की डील करने के लिए काठमांडू निकल जाते हैं, जिसके बाद गुड्डू वहाँ पे डील को पूरा करते हैं और गोलू को बताते हैं कि डील हो गई है। जिसके बाद गुड्डू शबनम के साथ मजे लेने में बिजी हो जाते हैं। तभी इधर गोलू को कालीन भैया की लोकेशन की जानकारी मिलती है, जो कि छोटे त्यागी की एक चाल है, क्योंकि टिप देने वाला वही है गोलू को। अब गोलू गुड्डू को कॉल करती है, लेकिन वो कॉल को उठाते नहीं है क्योंकि वो शबनम के साथ बिजी है मजे लेने में। अब गोलू अकेले जाने का फैसला करती है। अब गोलू ढेर सारा पैसा लेके फैक्ट्री जाती है और अपने आदमी से कहती है कि काम रिस्की है, पैसे ज्यादा मिलेंगे। जिसके बाद आदमी लेके वो सिवान के लिए निकल जाती है। कालीन भैया को मौत के घाट उतारने। सिवान का खबरी गोलू को लोकेशन पे पहुंचाता है। गोलू अंदर जाती है, जहाँ पे बिल्कुल भी सिक्योरिटी को न देख के गोलू को शक हो जाता है कि यहाँ पे गड़बड़ है। वो अपने आदमी को पीछे हटने के लिए कहती है, तभी उनपे फायरिंग होने लगती है और सारे आदमी मारे जाते हैं। तभी गोलू को खिड़की से कालीन भैया दिखाई देते हैं, तो गोलू सोचती है कि अब मरना है तो कालीन भैया को मार के ही मरे। जिसके बाद वो रूम में जाती हैं और जैसे ही गोली चलाने वाली होती है तभी त्यागी उन पे गोली चला देता है। गोलू के पेट में गोली लग जाती है। इधर त्यागी शरद को बताते हैं कि गुड्डू अपने आदमी को भेज के अटैक करवाए थे कालीन भैया पे, लेकिन ये नहीं बताते हैं कि गोलू आई थी जिसे उन्होंने गोली मार दी है। तब शरद को थोड़ा डाउट होता है कि इतना बड़ा काम गुड्डू अपने आदमी के भरोसे कैसे छोड़ सकता है। जिसके बाद शरद कालीन भैया को घर लाने का फैसला करता है। इधर गुड्डू mirzapur वापस आते हैं और गोलू को वहाँ ना पाके परेशान हो जाते हैं। गुड्डू पता करते हैं कि कहाँ है गोलू, तो वहाँ पे पता चलता है कि वो काफी आदमी और हथियार लेके mirzapur से बाहर गई है। उधर शरद कालीन भैया को लेके अपने घर आता है। तभी शरद को उसके आदमी का कॉल आता है कि जौनपुर में mirzapur नंबर की गाड़ी एंटर हुई है। शरद समझ जाता है कि गुड्डू ही होगा और गुड्डू को लगता है कि गोलू के गायब होने में शरद का हाथ है। तभी दोनों का आमना सामना होता है और गुड्डू शरद से कहते हैं कि गोलू मुझे लौटा दो, चाहिए तो अफीम ले लो, बहुत पड़ी है मेरे पास। लेकिन शरद साफ मना कर देता है और कहता है कि गोलू अगर मेरे पास होती तो अब तक उसकी लाश बॉर्डर पे पड़ी मिलती। जिसके बाद गुड्डू गन तान देता है शरद पे। दोनों तरफ का माहौल गर्म हो जाता है, लेकिन पश्चिम का बाहुबली मुनव्वर कॉल करके दोनों को वायलेंस कम करने की सलाह देता है और कहता है कि गोलू मिल जाएगी, दिमाग का इस्तेमाल कीजिए, हथियार का नहीं। जिसकी बात मान के गुड्डू वापस आ जाते हैं, लेकिन शरद को पता चल जाता है कि गुड्डू के पास अफीम है जिसमें लाला का हाथ है। तब अगले सीन में कालीन भैया शरद को बताते हैं कि लाला का माल रोड से नहीं आता है बल्कि नदी से आता है। जिसके बाद शरद माधुरी के पास जाता है और माधुरी फंड देने के लिए शरद को शुक्रिया बोलती है। तभी शरद गुड्डू की अफीम की जानकारी माधुरी को देता है। माधुरी नारकोटिक्स के टीम को नदी पे तैनात कर देती है ताकि गुड्डू और लाला का माल पकड़ा जा सके। इधर गुड्डू बौखलाए हैं गोलू की तलाश में, लेकिन बीना कहती है कि गोलू को छोड़िए, गद्दी पे फोकस कीजिए। लेकिन गुड्डू साफ बोल देते हैं कि वो गोलू के लिए गद्दी को कुर्बान कर सकते हैं। इधर शरद को जवाब देने के लिए गुड्डू के आदमी शरद का शराब लूट लेते हैं और उसके आदमी को गोली मार देते हैं, जिसके जवाब में शरद के आदमी गुड्डू के आदमी को गाड़ी से उड़ा देते हैं। दूसरी तरफ गुड्डू शरद के आदमी को चुन चुन के मारते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें गोलू की कोई भी खबर नहीं मिलती है। इधर कालीन भैया शरद को आराम से काम करने के लिए बोलते हैं और कहते हैं कि गुड्डू को जितना भी आतंक मचाना है उसे मचाने दो, इसका फायदा तुम्ही को होगा। तो शरद कहते हैं कि बैठक बुलवाई जाए, तो कालीन भैया इस पे मना कर देते हैं और कहते हैं कि अगर तुमने बैठक बुलवाई तो तुम कमजोर कहलाओगे। आगे कालीन भैया कहते हैं कि तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, पहले मुन्ना को बिठाना चाहते थे गद्दी पे, अब तुम्हें बिठाएंगे। इधर शबनम गुड्डू को बताती हैं कि माल पुलिस ने पकड़ लिया है, लेकिन जोशी ने माल को छुड़वा दिया है और अब माल सेफ है। जिसके बाद दोनों में गोलू को लेके झगड़ा होता है और गुड्डू अफीम लेके चले जाते हैं। अब गुड्डू अफीम सब में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं और शरद के पास भी गुड्डू का अफीम पहुंच जाता है, जिसके बाद शरद को ये पता चल जाता है कि गुड्डू का अफीम उनसे बेटर है। जिसके बाद शरद को अपना अफीम पूर्वांचल में बेचना है तो उन्हें गुड्डू का कुछ करना होगा, नहीं तो सब लोग अफीम गुड्डू से ही खरीदेंगे। दूसरी ओर गुप्ता जी अपनी बेटी की तलाश में लगे हुए हैं, लेकिन उन्हें पुलिस होते हुए भी पुलिस का बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं मिलता है। जिसके बाद ये न्यूज आती है कि माधुरी ने प्रदेश के सारे एसपी को बदल दिया है। ये खबर मिनिस्ट्री से लेके पुलिस डिपार्टमेंट तक आग की तरह फैल जाती है और माधुरी ने ये काम गृह मंत्री से बिना पूछे किया है, जिसपे सोलंकी जाके माधुरी को अनाप शनाप बोलते हैं। लेकिन माधुरी भी सोलंकी को कहती है कि अगर काम नहीं करना है तो इस्तीफा दे दो, यहाँ बाहुबली के पैसे पे पलने वालों के लिए कोई भी जगह नहीं है। इधर दूसरे सीन में त्यागी गोलू को बंदी बना के रखते हैं, जिसपे गोलू पूछती है कि उसे जान से क्यों नहीं मार दी है, तो त्यागी गोलू का घाव दबा के बोलते हैं कि मजा आया कि नहीं। इधर न्यूज में ये बात फैल जाती है कि माधुरी के पिता ने माधुरी के पहले पति की मौत को ढाल बना के वोट लिया था। उनके दामाद की हत्या नहीं हुई थी, बल्कि उनके दामाद ने खुद सुसाइड किया था और इस बात की सीबीआई जांच शुरू हो जाती है, जिसे देखने के बाद माधुरी जरीना को बुलाने को कहती है, जो कि प्रचार के नाम पे नाच रही है। जिसके बाद जरीना माधुरी से मिलने आती है और माधुरी जरीना को जेपी यादव को बिल से बाहर निकालने के लिए कहती है, बदले में उन्हें लखनऊ में परमानेंट रख लिया जाएगा। दूसरे सीन में जेपी यादव पहली बार दिखाई देते हैं और माधुरी के पापा का वीडियो जेपी ने ही वायरल किया है। जेपी माधुरी की सरकार को गिराना चाहते हैं और जरीना जेपी को पकड़ना चाहती है, ये भी जेपी को पता चल जाता है। इधर जेल में कई कैदी की एक साथ रिहाई की खुशी में जश्न मनाया जा रहा है, जिसमें कविता कहने वाले इस लड़के की कविता पे सारे लोग ताली बजाते हैं। लाला भी खुश होकर उसे इनाम देते हैं, लेकिन उसके बाद वो लड़का लाला पे पेंसिल से कई वार करता है और ये काम लड़के ने शरद के कहने पे किया है। इस घटना में लाला की मौत हो जाती है। जिसके अगले एपिसोड में त्यागी गोलू के लिए नाश्ता लेकर आता है तो गोलू त्यागी से कहती है कि तुम बड़े त्यागी नहीं हो बल्कि छोटे त्यागी हो, तुमने बड़े को मार के उसकी जगह ले ली है। दद्दा त्यागी ये बात जान जाएंगे तो तुम्हारी जान ले लेंगे, वो तुमसे प्यार नहीं करते हैं, आओ चले mirzapur, वहाँ पे तुम आजाद रहोगे। जिसपे त्यागी उससे पूछता है कि क्या तुम अभी भी मुझसे प्यार करती हो, तो गोलू कहती है कि हाँ। तो छोटे त्यागी गोलू को थप्पड़ मार के कहते हैं कि झूठ, ये बोल के तुमने मेरा पहले भी फायदा उठाया है, लेकिन इस बार मैं चूतिया नहीं बनूंगा। उधर बीना अलग ही पॉलिटिक्स खेलती है। वो माधुरी के पीए को कॉल करके कहती है कि बहुत मुश्किल से कॉल किया है, हमें यहाँ से निकालो, गुड्डू हमें बंदी बना के रखे हैं और यही सेम बात शरद की माँ को भी कॉल करके कहती हैं, जिसके अगले सीन में दद्दा त्यागी छोटे की याद में रोते हुए दिखाई देते हैं। ये देखने के बाद छोटे सोचता है कि मैं गलत था, दद्दा मुझसे भी प्यार करते हैं। इधर लाला का अंतिम संस्कार करके उन्हें दफनाया जाता है। जनाजे में गुड्डू भी शामिल होते हैं, जिसके अगले सीन में शरद और त्यागी शराब बैठ के पीते हैं और पीते हुए शरद त्यागी कहते हैं कि मुझे पता है कि गोलू को तुमने ही गायब किया है, लेकिन त्यागी इस बात को मानने से मना कर देता है। दोनों के बीच में बहस होती है और त्यागी कहता है कि दोस्त हो, दोस्त की तरह रहो, जिसपे शरद कहता है कि ठीक है, अब हमारे बीच की दोस्ती खत्म, अब हमारे बीच से प्रोफेशनल वर्क होगा। इधर शरद ने लाला को मरवा दिया। इस बात से कालीन भैया गुस्सा है, क्योंकि लाला का नेटवर्क सबसे बड़ा था, जिसका फायदा शरद को आगे मिलता। लेकिन कालीन भैया शरद को एक प्लान बताते हैं कि बैठक को बुलाओ ताकि गुड्डू समझे कि तुम कमजोर पड़ गए हो। कालीन भैया शरद से वो करवाना चाहते हैं जो आज तक पूर्वांचल के इतिहास में नहीं हुआ। जिसके बाद मुनव्वर गुड्डू को बैठक की जानकारी देते हैं। सभी बाहुबली अमन का पैगाम देने के लिए कुछ न कुछ लेके आते हैं। जिसके बाद गुड्डू भी बैठक में आते हैं और एक झोले में गिफ्ट भी लाते हैं। मीटिंग शुरू होती है और शरद लड़ाई को रोकने की बात करते हैं। इधर कालीन भैया अंदर बैठ के पता करते हैं कि कौन शरद की तरफ है और कौन गुड्डू की तरफ। बैठक में मुनव्वर कहते हैं कि दशहरे तक mirzapur की गद्दी को दो हिस्सों में बांट दिया जाए, आधी जौनपुर और आधी mirzapur को दी जाए ताकि मामला शांत रहे। दोनों इस बात पे मान जाते हैं। उधर दद्दा त्यागी उन लोगों को पकड़ लेते हैं जिन्होंने कालीन भैया की जानकारी गोलू को दी थी। छोटे इस बात से डर जाते हैं कि कहीं उनकी पोल न खुल जाए, लेकिन फिर भी वो मामले को किसी भी तरह संभाल लेते हैं। जिसके अगले एपिसोड में कचरे में एक लाश दिखाई देती है, लेकिन वो किसकी है ये पता नहीं चलता है। उधर छोटे बड़े बन के भाभी के साथ रासलीला मचा देते हैं। हालांकि भाभी यानी सलोनी की ये बात पता नहीं है कि ये बड़े नहीं बल्कि छोटे हैं। जिसके बाद अगले सीन में कचड़े में पड़ी डेड बॉडी पुलिस को मिलती है। गुड्डू भी वहाँ पहुँच जाते हैं और डेड बॉडी देखने से पहले पुलिस उन्हें रोक देती है और कहती है कि बॉडी पूरी जल गई है। बॉडी के कपड़े, फोन, गाड़ी सब कुछ गोलू से मिलते हैं, यानी ये गोलू ही है और ये डेड बॉडी गोलू की है। ये जानने के बाद गोलू के पापा खुद को गोली मार लेते हैं। अब गोलू की मौत से गुड्डू पागल हो गए हैं। इधर कालीन भैया शरद को समझाते हैं कि त्यागी गोलू की हत्या के इल्जाम तुम्हारे ऊपर ही लगाने वाले हैं। तो शरद कहते हैं कि इल्जाम लेने से अच्छा है कि मैं पूरी जिम्मेदारी ले लूं गोलू की मौत का, ताकि ये मैसेज जाए पूर्वांचल में कि शरद का भौकाल भी कायम है। लेकिन कालीन भैया कहते हैं कि जिम्मेदारी लोगे तो गुड्डू तुम्हें मारने आएगा। जिसके अगले सीन में गुड्डू अपने पापा से मिलने जेल में जाते हैं और बताते हैं कि मैं अकेला पड़ गया हूँ, जो भी मेरे साथ आता है मारा जाता है। उनके पापा उन्हें कहते हैं कि मैंने जेल में रह के एक चीज सीखी है कि सरवाइव करने के लिए जो भी करना पड़े करना चाहिए, तुम भी वही करो, मारना पड़े तो मारो लेकिन सरवाइव करो। इधर सस्पेंड आईजी को वर्दी वापस मिल जाती है और अब उसे फिर से तलाश है गुड्डू की माधुरी के कहने पे। जिसके बाद गुड्डू फैक्ट्री में सबको फ्री हैंड देता है कि जौनपुर को शमशान बनाना है, जिसे भी मारना पड़े मार दो, जितना कट्टा चाहिए उठा लो। लेकिन तभी गुड्डू से मिलने आईजी गेट पे आता है और आईजी माधुरी की बात गुड्डू से करवाता है। माधुरी बीना और उसके बच्चे को सही सलामत छोड़ने के लिए कहती है, जिसके बदले में गुड्डू के पापा को फांसी नहीं होगी ये गारंटी लेती है माधुरी। लेकिन गुड्डू इस बात से तैयार नहीं होते हैं और कहते हैं कि जो करना है कर लो। जिसके बाद माधुरी रमाकांत के केस में जज को बदल देती है और केस को फास्ट ट्रैक कोर्ट में डाल देती है और उन्हें फांसी हो ये प्लान बनाती है। रमाकांत की फाइनल हियरिंग में गुड्डू भी कोर्ट में आते हैं, लेकिन इधर सलोनी के त्यागी पे शक हो जाता है और वो उनका पीछा करती है और पहुंच जाती है गोलू के अड्डे पे और देख लेती है सारा मामला। और गोलू उसे बताती है कि ये बड़े त्यागी नहीं बल्कि छोटे त्यागी हैं और ये दद्दा को भी मारने वाले हैं, जिसे सुन के सलोनी भागने लगती है। तभी त्यागी उसे पकड़ लेता है और गोलू के साथ रूम में बंद कर देता है। इधर कोर्ट रमाकांत को सजा सुनाने वाला ही होता है कि तभी रॉबिन उठ के बोलता है कि ये सब ऑपोजिशन की चाल है रमाकांत जी को फांसी दिलवाने की, और ये भी बताता है कि उसके पास सारे सबूत हैं इन सब बातों को साबित करने के लिए कि एसएसपी मौर्य गुड्डू का एनकाउंटर करने वाले थे, क्योंकि उसने ही गुड्डू को पकड़ने के लिए सबूत दिए थे रमाकांत को और रमाकांत ने दिया था एसएसपी मौर्य को, जिसपे कोर्ट अपना फैसला होल्ड कर लेती है और सबूत की जांच करने के लिए कहती है। जिसके बाद गुड्डू अपने घर आता है और रॉबिन से कहता है कि तू ही है असली सांप जिसने मेरे परिवार को खा लिया, ना तो तू सबूत पापा को देता और ना ही वो मौर्य को देते और ना ही मैं अरेस्ट होता और ना ही पापा मौर्य पे गोली चलाते। जिसपे रॉबिन कहता है कि तुमने परिवार के लिए आखिर किया क्या है, एक गोलू थी जिसे मैंने समझाया था कि तुम्हारा साथ छोड़ दे, लेकिन नहीं मानी और मारी गई। जिसपे गुड्डू रॉबिन से कहता है कि तू मिला था गोलू से, तो रॉबिन कहता है कि हाँ, वो अकाउंट क्लोज करके सारा पैसा लेके कहीं जा रही थी। जिसके बाद गुड्डू का गुस्सा सातवें आसमान पे पहुंच जाता है, इसलिए कि वो सारे शहर में गोलू की तलाश कर रहा है, लेकिन रॉबिन को सब कुछ पता होते हुए भी उसने कुछ भी नहीं बताया गुड्डू को। जिसके बाद गुड्डू गुस्से में उसकी आंख फोड़ देते हैं और उसकी जान ले लेते हैं। अगले एपिसोड में गोलू को सलोनी से पता चल जाता है कि उसकी मौत की अफवाह बाहर फैल गई है। जिसके बाद गोलू सलोनी से कहती है कि छोटे तुम्हें भी मार देंगे। जिसके बाद दोनों मिलकर प्लान बनाती हैं कि, कि छोटे के आते ही तुम उसका ध्यान भटकाना और मैं अटैक करूंगी। इधर आईजी गुड्डू को अरेस्ट करने के लिए कालीन आवास पे आते हैं और उन्हें पकड़ लेते हैं। बीना और उसके बच्चे को सीएम आवास पे पहुंचाया जाता है। उधर माधुरी शरद को बताती है कि गुड्डू अब जेल में है, जिसके बाद दोनों गले लगते हैं और माधुरी अपने प्यार का इजहार करती है। यहाँ से दोनों की लव स्टोरी शुरू होती है। उधर माधुरी गुड्डू से मिलने जेल जाती है और कहती है कि तुम्हारा खेल अब खत्म हो गया है, अब तुम यहीं सड़ोगे जिंदगी भर। दूसरी ओर छोटे फिर से सलोनी और गोलू के पास जाते हैं। सलोनी छोटे का ध्यान भटकाती है, लेकिन गोलू सलोनी की हाथ का नस काट के भाग जाती है। छोटे उन पे गोली चलाते हैं जो कि गोलू के कंधे पे जाके लगती है, लेकिन गोलू तब भी भाग जाती है। इधर जेल में गुड्डू को मारने के लिए कैदी इकट्ठा होते हैं माधुरी के इशारे पे, लेकिन गुड्डू भी पागलों की तरह सबको मारते हैं। लेकिन तभी ये बड़ा सा आदमी आ जाता है और गुड्डू को मार के अधमारा कर देता है। अब शरद का रास्ता बिल्कुल साफ है mirzapur की गद्दी पे बैठने के लिए। उधर डिम्पी रॉबिन का बदला लेने की ठान लेती है और सारे बाहुबली को सजा दिलवाना चाहती है, क्योंकि उसको पता है कि उसके पापा के पास बड़े लोगों के खिलाफ सबूत है जो कि उन्होंने छिपा के रखा है। वो जाती है जेल में उसे पूछने के लिए, जिसपे उसके पापा उसे मना करते हैं, लेकिन फिर भी वो सबूत लेके माधुरी के पास पहुंच जाती है, जिसमें माधुरी के पिता की मौत एक्सीडेंट नहीं थी बल्कि प्लान किया हुआ मर्डर था, जिसका मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि शरद था। अब ये बात माधुरी को पता चल जाती है, जिसके अगले और लास्ट एपिसोड में गोलू mirzapur वापस आती है, जहाँ पे उसे खबर मिलती है कि गुड्डू के साथ आखिर हुआ क्या और गुड्डू को जेल से निकालने के लिए गोलू जेपी से मीटिंग फिक्स करने के लिए कहती हैं, जिसके बाद वाराणसी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ जरीना प्राइवेट सर्विस देने के लिए जाती है, लेकिन वहाँ उसे मिलता है जेपी। जेपी जरीना से माधुरी की सरकार गिराने का भाव पूछता है। जरीना कहते है कि काम हो जाएगा, लेकिन उसे चाहिए सीएम पद, जिसपे जेपी कहता है कि बाद में देखेंगे, पहले तुम काम करो। लेकिन काम करने से पहले जेपी जरीना की अच्छे से लेता है। उधर माधुरी आमबाग प्रोजेक्ट का उद्घाटन करती है। इधर जेपी सोच रहा है कि जरीना एमएलए को तोड़ के उसके पास लेके आएंगी, लेकिन जरीना अलग ही खेल खेल जाती है और सारे एमएलए को लेकर शरद के पास पहुंच जाती है, जिसपे जेपी का सपना एक बार फिर से चकनाचूर हो जाता है। उधर गोलू जेपी से मिलने जाती है और बताती है कि तुम अकेले ये काम नहीं कर सकते हो, तुम्हें हमारा सपोर्ट लगेगा। जिसपे जेपी बोलता है कि कैसे, गुड्डू तो जेल में है। तब गोलू कहती है कि गुड्डू को निकालिए, हम आपका काम कर देंगे। जेपी गुड्डू को निकाल सकता है क्योंकि उसके सामने बैठा है प्रदेश का गृह मंत्री, जो कि माधुरी से अपनी बेइज्जती का बदला लेना चाहता है। जिसके बाद शरद माधुरी से मिलने आता है। तब माधुरी शरद से पूछती है कि तुमने अपने पीछे जो भी कांड किए हैं वो तुम मुझे बता सकते हो, इससे हमारे बीच कुछ भी नहीं बदलेगा। तब शरद कहते हैं कि कालीन भैया अभी जिंदा है, लेकिन माधुरी ने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि वो कालीन भैया की खबर देंगे। माधुरी ने सोचा था कि वो उसके पापा की मौत के बारे में बताएंगे, लेकिन कालीन भैया की जानकारी मिलने पे वो चुप हो जाती हैं और शरद को कहती हैं कि उन्हें कालीन भैया से मिलना है। इधर कालीन भैया शरद को बैठक बुलवाने के लिए कहते हैं, लेकिन शरद उससे पहले माधुरी से मिलने की बात कहते हैं। अब माधुरी और कालीन भैया की मुलाकात होती है, जिसमें माधुरी कहती है कि अगर आपको गुड्डू और अपना परिवार चाहिए तो जैसा मैं कहूंगी वैसा आपको करना पड़ेगा। जिसके बाद बैठक शुरू होती है और मुनावर कहते हैं कि पूर्वांचल जब तक संभल नहीं जाता है, पश्चिम का पूरा कंट्रोल होगा पूर्वांचल पे। तब शरद कहते हैं कि आप मेहमान बन के आए हैं और मालिक बनने की कोशिश कर रहे हैं, पूर्वांचल को किसी की सहारे की जरूरत नहीं है। जिसके बाद बैठक में एंट्री होती है कालीन भैया की, जो कि कहते हैं कि वो अब इस गद्दी पे नहीं बैठेंगे, बल्कि इसे वो अब शरद को सौंप रहे हैं और शरद होंगे अब से किंग ऑफ mirzapur और शरद ही बनेंगे लास्ट किंग ऑफ mirzapur. और इतना कहने के बाद कालीन भैया शरद को गोली मार देते हैं और साथ में कई बाहुबली को भी ठोक देते हैं। बाकी का काम पुलिस आके पूरा कर देती है और ये काम कालीन भैया ने माधुरी के कहने पे किया है। लेकिन शरद मरने से पहले mirzapur की गद्दी पे जाके बैठ जाता है, जिसके अगले सीन में बीना और कालीन भैया की मुलाकात होती है और उनसे मिलने के बाद कालीन भैया सीधा जेल में जाते हैं गुड्डू पंडित से मिलने, लेकिन गुड्डू की जगह वहाँ पे कोई और मिलता है, जिसका मतलब साफ है कि गुड्डू जेल से निकल गए हैं और सीधा गुड्डू निकलने के बाद गोलू से मिलने पहुंच जाते हैं, जहाँ पे दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और यहाँ पे mirzapur का सीजन थ्री खत्म हो जाता है। लेकिन इसका सीजन फोर भी आएगा, जिसकी जानकारी हमें पोस्ट क्रेडिट सीन से मिलती है, जिसमें दिखाया जाता है मखमूल को, जिससे रतिया आके कहती है कि आपको भाभी ने याद किया है और यहीं पे मामला खत्म हो जाता है। तो इससे पहले आप इस वीडियो को छोड़ के जाएं, आपको बता दें कि इस वीडियो को बनने में दो दिन से ज्यादा का समय लगा है और आपको दो सेकंड भी नहीं लगेगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने में, प्लीज कर देना। और अगर आपको किसी और मूवी या वेब सीरीज का डिटेल्ड Explained वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में लिख के बताओ, मैं इस पे जरूर वीडियो बनाऊंगा। बाकी मेरा तो हो गया, मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।